INDIA गठबंधन की बैठक होने से पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बीच होने वाली बैठक काफी चर्चा में है। कहीं कहीं चर्चा है कि 2024 लोकसभा चुनाव से पहले कहीं नीतीश कुमार बीजेपी में फिर वापसी न कर लें। अमित शाह से नीतीश कुमार की बैठक के क्या मायने हैं, इस वीडियो में बताएंगे। नमस्कार, मैं हूं सुम्बिका गुप्ता और आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15। 10 December को बिहार की राजधानी पटना के पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक होनी है, जिसका नेतृत्व केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह करेंगे, जिसमें नीतीश कुमार समेत झारखंड, पश्चिम बंगाल और अन्य पूर्वी राज्यों के मुख्यमंत्री भी आ सकते हैं। विपक्षी दलों के INDIA गठबंधन के अहम सूत्रधार और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गृह मंत्री अमित शाह के साथ बैठक में दिखाई देंगे। राजनीतिक राइवल होने के नाते अमित शाह और नीतीश कुमार पिछले कई महीने से एक दूसरे के साथ कोई बैठक नहीं की है। ऐसे में इस बैठक को लेकर यह चर्चा थी कि सीएम नीतीश कुमार इसमें जाएंगे या नहीं, लेकिन नीतीश कुमार ने तमाम अटकलों पर विराम लगाते हुए कहा कि यह एक संवैधानिक प्रक्रिया है और वे जरूर बैठक में शामिल होंगे। अब आपको बताते हैं कि पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा होगी। आपको बता दें कि 2022 पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 25वीं बैठक पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने की थी। इस साल 2023 में यह बैठक बिहार की राजधानी में आयोजित की जा रही है। बैठक में गृह मामलों से जुड़े विषयों के साथ पूर्वी राज्यों से जुड़े कई मुद्दों पर चर्चा होगी। वहीं नीतीश कुमार से जब 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम पर सवाल किया गया तो नीतीश कुमार का कहना था कि कांग्रेस को एक राज्य में जीत मिली है और चुनाव में इस तरह का परिणाम होते रहते हैं। नीतीश कुमार ने जब INDIA गठबंधन की बैठक में शामिल होने को लेकर प्रश्न पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये बैठक जब भी होगी वे उनमें जरूर शामिल होंगे। INDIA गठबंधन की बैठक 6 December को होनी थी, लेकिन बहुत से नेताओं ने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम की वजह से बैठक की डेट टाल दी गई है। अब इस पर आपकी क्या राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।